बिल्ली की जड़ या नाल घर में रखना करोड़पति या अरबपति बनने का शॉर्टकट बन सकता है। क्या जिन्नात वाकई काली बिल्ली की सूरत में अपनी जिंदगी बिताते हैं? क्या बिल्लियों की मूछें वाकई किसी अनदेखी मखलूक को महसूस करने का एंटीना होती हैं? बिल्ली के झूठे किए हुए या जबान लगे हुए पानी में हमें कौन कौन से शिफायाबी कमालात मिलते हैं? बिल्ली के रास्ता काटने से क्या ही हो जाएगा? और बिल्ली को घर में पालने से कैसे कैसे आपके घर का हर शख्स दौड़ता हुआ तरक्की की सीढ़ी भागता हुआ चढ़ता चला जाएगा। आपको बताएंगे हर बात पूरी तफसील के साथ। मैं Dr. Fahad Artani Roshniwala, आपका रूहानी मुआलिज, आपका रूहानी उस्ताद फ्रॉम Roshni Centre dot com. जिस पानी में बिल्ली ने मुंह डाला हो उस पानी को चाटा हो, इस पानी से वजू करना सुन्नत से साबित है। इसीलिए हमारे लिए, आपके लिए, हम सब के लिए उस पानी में बेशुमार शिफा है। इस दुनिया में मौजूद वो लोग जो कि शायद आईसीयू में पड़े हैं या अपनी बीमारी के आखिरी लेवल पे पड़े हैं, बीमारी हो ऐसी जो डॉक्टर जवाब ही ना देते हो या फिर शायद डॉक्टर जवाब दे चुके हो, तो बिल्ली के मुंह लगे हुए पानी से मरीज को वजू कराइए या अगर आपसे हो सके तो उसे पूरा गुस्ल कराइए। यकीन जानिए कि बिस्तर पे पड़ा हुआ मरीज भी चल पड़ेगा। मरीज की रिपोर्टें और डॉक्टरों के रवैये अपनी आंखों से बदलते हुए आप देखेंगे। अक्सर लोग ये सोचते हैं कि घर के बाहर बैठी हुई बिल्ली जब परेशानी की या तकलीफ वाली आवाज़ें निकाल रही होती है, उस वक्त घर में तकलीफें और परेशानियां आने वाली होती है। ऐसी कोई बात नहीं। आज की जदीद रिसर्च ये कहती है कि बिल्ली जब मियाओं की आवाज़ निकालती है तो वो आपस में बात नहीं करती, दरअसल बात करने के लिए, अपनी मदद के लिए किसी इंसान से बात करना चाहती है। बिल्ली का मनहूस होना या नहुसत की अलामत होना कहीं से भी साबित नहीं है। इसीलिए काली बिल्ली का रास्ता काटना सिर्फ और सिर्फ शैतान का वसवसा ही हो सकता है। बिल्ली के लुआब में शिफा है, इसीलिए कि जब भी उसे कोई जख्म लगता है किसी रोड से या किसी और जानवर से, तो फौरी तौर पर वो अपने लुआब से ही अपने जख्म को चाटती है, उसका जख्म ठीक हो जाता है। उस वक्त बिल्ली का लुआब लेप की तरह और मरहम की तरह काम करता है, जबकि बिल्ली को अपने पास बिठाकर उसके बालों में हाथ फेरने से इंसान को कल्बी, ज़हनी और रूहानी सुकून मिलता है। और जिससे मोहब्बत करती है बिल्ली, उसके जिस्म से अपने आप को रगड़ती है, मस करती है। उस वक्त अपनी तवानाई वो इंसान के अंदर मुंतकिल कर रही होती है और इसी के ज़रिए से इंसान के जिस्म के अंदर मौजूद जो मनफी तवानाई या नेगेटिविटी है वो कम होती चली जाती है। मेरी इन तमाम बातों को बिल्ली पालने वाला कोई भी शख्स आसानी के साथ तस्दीक कर सकता है। आका करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक औरत ने बिल्ली को बेकसूर एक जगह बांध दिया, ना फिर उसके बाद उसने उसे खाना दिया, ना फिर कोई चीज़ पीने को दिया। तो बिल्ली भूखी प्यासी उसी जगह पर पड़े पड़े मर गई। इसी वजह से उस औरत को जहन्नुम में भेज दिया गया। अब सोचने वाली बात यह है कि अगर बिल्ली के ऊपर जुल्म करने से इतना ज़्यादा अजाब आपको मिल सकता है, तो किसी बिल्ली की खिदमत करने से आपको बेशुमार नेकियां भी मिल सकती हैं। अब मैं आपको गैब की मदद का एक तरीका बताता हूँ, एक पूरा वाकया, सच्चा वाकया जो मेरी ज़िंदगी में मैंने अपने बचपन में देखा। हमारे बचपन में एक औरत हुआ करती थी, वो असर से मगरिब के दरमियान बहुत सारी बिल्लियों को लेके बैठ जाती थी, उन्हें खाना देती थी, पीना देती थी, उन्हें दूध वगैरह प्यालियों में डाल डाल कर बेशुमार बांटा करती थी। ये बूढ़ी औरत थी, ना उसका बाप था, ना बेटा था, ना शौहर था, ना कोई भी नहीं था उसके साथ, कोई इसका सोर्स ऑफ इनकम था ही नहीं, अकेली बस एक औरत बूढ़ी रहती थी। जबकि मदद इमदाद के लिए जो कोई भी शख्स उसके पास आता था उसे बेशुमार राशन देती थी, कपड़ा देती थी, पैसा देती थी, चीज़ें ऐसे बांटती रहती थी। ज़रा सोचिए कि उस औरत के पास पैसा कहाँ से आता था। हमारे बचपन में ये मशहूर था वाकया कि बिल्लियों को खाना खिलाती है, इसकी वजह से इसे कहीं से खुद ब खुद कुदरती पैसे गैब की इमदाद से मिलते रहते हैं। अल्लाह की इस मासूम मखलूक की खिदमत आप भी करके देखिए, अगर आप भी गैब की इमदाद का ख़जाना पाना चाहते हैं। बहरहाल बिल्ली की खिदमत आप करें ना करें, इंसानों की खिदमत के लिए Roshni Centre है ना। मैं आपसे कुछ मांग नहीं रहा, यानी कि लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए कभी नहीं कहता, आज भी नहीं कह रहा। बाकायदा मोटी मोटी दुआएं लिस्टें बनती है Roshni Centre Pakistan में, जो दिल को भाए जाके कमेंट सेक्शन में खुले हाथ से लिखते चले जाइए। आप किस मुल्क के किस शहर से देख रहे हैं मुझे, साथ ही साथ मुझे ये भी बताइए। ये भलाई की बातें हैं, अगर आपके दिल को भी छू रही है, आपके दिल को भी अगर भली लग रही है तो उन्हें दूसरों तक ज़रूर पहुंचाइए। और जो लोग कहते हैं हमेशा डॉक्टर साहब आपके WhatsApp से तो हमें हफ्तों तक जवाब नहीं आता, उनके लिए Facebook लाइव जुम्मे के रोज़ जुम्मे की नमाज के फ़ौरन बाद। इस दुनिया का हर शख्स ही जानता है और हर शख्स जानना चाहता है कि बिल्ली की नाल, बिल्ली की जड़, बिल्ली की ओर घर में रखने से कैसे कैसे लोगों की किस्मतें बदलती हैं। एक सड़क पे चलता हुआ रोडपति कैसे करोड़पति बन जाता है। अचानक से कैसे एक खानदान पूरी बिरादरी में सबको पीछे छोड़ता हुआ टॉप पर चला जाता है। अब सुनिए जरा गौर से, जिस वक्त बिल्ली बच्चा देती है तो गोश्त का एक टुकड़ा भी साथ ही मौजूद रहता है, एक शफाफ चमकता हुआ टुकड़ा होता है। इसे धोकर खुश्क करके लकड़ी के बॉक्स में रखकर घर में किसी ऊंची जगह पर रखने से बड़ा फायदा होता है। आपको इसे फौरी तौर पर उठाना होता है, इसलिए कि इसमें बड़ी तवानाई होती है। बिल्ली उसी वक्त उस गोश्त के टुकड़े को दोबारा खा जाती है। बिल्ली की ओर, नार, जल, जो कुछ भी इसे कहते हैं, अगर आपको मिल जाए तो आपकी किस्मत, आपके हालात बदलते हुए दुनिया देखेगी। मेरी दुआ है कि जो लोग भी अपने मसले मसाइल ले लेकर Roshni Centre Pakistan में पूरी दुनिया से चले आते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे ही कमालात, ऐसे ही फैज़ फजल करम मेरे तमाम ही रूहानी मरीजों को अता कर दे। बस किसी तरीके से अपना दुख, अपनी तकलीफ, अपनी परेशानी Roshni Centre के नंबरों पर जाकर लिखवा दीजिए। अपने नसीब की शिफा और रोशनी को पाने के लिए और अपनी मुश्किल ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए रोज़ाना असर से मगरिब के दरमियान या अल्लाह या अहद या समद तीन तीन दफ़ा अल्लाह के दुरूद शरीफ के साथ एक हज़ार मरतबा पढ़ें और जितना मुमकिन हो आपसे बेज़ुबान जानवरों को खिलाते पिलाते रहें, ताकि अल्लाह ताला आप पर मेहरबान हो। और अगर आपकी ज़िंदगी में रुकावटें बेशुमार बेतहाशा हो तो या अल्लाह हो या अव्वल या आखिर, बगैर गिनती बेतहाशा पढ़ते रहा करें अपने अव्वल ता आखिर तमाम तर रुकावटों को हटाने के लिए। एक बात हमेशा रखिएगा कि बिल्लियों का कारोबार करके पैसे कमाना जायज़ बिल्कुल भी नहीं, जबकि अपने माल में से कुछ निकाल कर खिलाना पिलाना इन बिल्लियों को बायस बरकत है। कुछ ताज़ा घर में आए तो आप बिल्लियों को डालें, अगर ना भी हो सके तो रोज़ाना कुछ ना कुछ बचा कुचा भी थोड़ा बहुत आप ज़रूर डाला करें। और अगर चाहते हैं कि घर के दरवाजे तक आपके बेशुमार रिज़्क पहुँचे तो घर के दरवाजे के बाद एक कटोरी दूध रखना रोज़ाना शुरू कर दीजिए। अगर कोई पालतू बिल्ली आपके घर के अंदर मौजूद होती है तो अपनी मूछों के ज़रिए से एक एंटीना की तरह वो दूर से आने वाले खतरे का अंदाज़ा पहले से लगा लेती है। मैंने भी थोड़ी देर पहले आपसे कहा था कि बिल्ली अगर रो रही हो तो परेशान बिल्कुल भी मत होना, क्योंकि इसका रोना धोना किसी परेशानी को लाता नहीं है, बल्कि आप किसी परेशानी से बच पाए ये आपको बताता है। अब दो बातें ज़रा गौर से सुनिएगा। पहली बात, हदीस शरीफ में आता है कि अगर किसी बिल्ली को आपको कहीं से हटाना हो, भगाना हो अगर, तो उसे आपको मार कर नहीं भगाना चाहिए, किसी रुई के गोले से आपको ऐसे मारना है ताकि उसको छुए और बिल्ली वहां से चले जाए। आप दूसरी बात सुनिए, एक रूहानी मरीज मेरे पास आया जिसकी तेज रफ्तार गाड़ी की वजह से एक बिल्ली का बच्चा मारा गया था। उस शख्स का बाकायदा वज़ाइफ, दुआओं और दवाओं के ज़रिए से बाकायदा इलाज जब तक ना हो सका, दीवानगी का मर्ज उसके जहन पर तारी रहा। और बिल्लियों का पालना हमारे लिए क्यों बायस बरकत ना हो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिल्लियों से बेशुमार मोहब्बत और शफ़क़त फरमाया करते थे, इसीलिए हम पर भी लाजिम है कि उनके तौर तरीक़ों को हम भी अपनाएं। इसीलिए जब भी कभी आपको कोई बिल्ली दिखे उसे मोहब्बत और शफ़क़त थोड़ी बहुत ज़रूर दीजिएगा, ताकि अल्लाह की रहमतें और नेमतें आपको बेशुमार मिलती ही रहे। बाकी कोई बात पूछनी हो, बतानी हो या कोई बात अगर भूल चूक हो गई हो तो कमेंट सेक्शन में जाके मुझे ज़रूर बता देना। अल्लाह ताला इसी तरह खैर वाली, करम वाली, फजल वाली बातें हमें एक दूसरे तक पहुँचाने वाला बनाए। अल्लाह ताला हमें एक दूसरे के लिए फ़ायदे का बायस बनाए। अल्लाह ताला हमें बहुत बहुत रोशनी फैलाने वाला बनाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।